कोशन में बेटा आपको ये बोला गया है तो आपको एरिया जो है 35 मिनट में कितना आया वो आपको बताना है ठीक है यह आपके पास एक क्लॉक है 12, 6, 3 and 9 ठीक है अब यहाँ पे आप क्लॉक को कम्प्लीट कर लीजिए पहले यह आ गया अब आपके पास 35 मिनट में जो एरिया आया तो यहाँ से अगर हम यह देखें तो इतना हो रहा है 35 मिनट में एरिया ठीक है तो मतलब हमें कुछ यह वाला जो है आपके पास क्या बन रहा है सेक्टर बन रहा है तो इसका एरिया आपको फाइंड करना है तो सबसे पहले हमें एंगल देखना पड़ेगा, ये एंगल कितना आएगा 35 मिनट में, तो बेटा हमारे पास 60 मिनट में जो एंगल बनता है, मतलब पूरा एक गंटे में एंगल जो complete है, वो कितना है, 360 है, ठीके, अब इसी का हम 1 मिनट का एंगल निकालेंगे, 360 upon 60, तो cutting किया आपने 6 डिगरी आ गया, तो आपको 35 मिनट का एंगल निकालना, तो ये 6 multiply में 35 हो जाएगा, 6 5 जा 30, 6 3 जा 18, 18 ओर 3, 210, तो ये आपके पास एंगल आ गया 35 मिनट में, तो चलिए, अब हमारे पास जो wall clock is 18 cm long, इसका hand, जो hand दिया गया है, वो कितना है, 18 cm long, ठीके, तो it means वो radius हो गया clock का, तो आप उसको क्या ले लेंगे, radius, ठीके, चलिए, start करते हैं question, तो आप लिखेंगे, radius, radius of clock लिख लो, जा circle लिख लो, तो हमने clock लिख लिया, तो वो कितना है, आपके पास, 18 cm, ओके, एंगल, एंगल of इसी clock का, तो sector भी लिख सकते हैं, आप उसको ठिट्टा म लीजे, वो है, आपके पास, 210 degree, ओके, तो area of clock की जगा, हम sector ही लिख रहे हैं, यहाँ पे, sector जो भी बनेगा, वो आएगा, पाई, आर स्क्यार, ठिट्टा, अपान में, 360, ओके, पाई की value नहीं दी, 22 by 7, आर आपके पास, 18, multiply, 18, angle, 210, 360, बेटा, यह cancel हो गया, अब आप इसक काट रहे हैं, 3 के टेवर से, 3, 7, 3, 1, 3, 2, ठीक है, 6 के टेवर से, 6, 3, 6, 2, 2, 1, 2, 11, 7, 1, 7, 1, ठीक है, अब हमारे पास, 18, 3, 54, multiply, 11, तो यह आ गया, 11, 4, 44, 11, 5, 55, 59, तो आपके पास area आ गया, centimeter square में, ठीक है, यह आ गया, आपका इसका answer, ओके?